हेलो स्टूडेंट्स, मैं MANOJ_SHARMA janak_singh_chauhan के साथ MJ CLASSES में आज हम पढ़ रहे हैं कक्षा 12 की किताब FLAMINGO से पोएम नंबर 6। नाम है AUNT JENNIFER'S TIGERS। तो जो चाची है जिसका नाम है जेनिफर, उसके बाघ। तो यहाँ पर आंट जेनिफर के बाघ से तात्पर्य है कि यहाँ पर एक दीवार पे एक पेंटिंग लगी हुई है कपड़े की, और उस कपड़े पर ऊन के धागे से बने हुए चित्र हैं जो बाघों के हैं। तो ये तो हुई इस, अ, जेनिफर्स बाघ के टाइगर्स की बात। आप देखते हैं अबाउट द पोएट कि इस पोएट के कौन है, इसकी कवयित्री कौन है। कवयित्री इसलिए क्योंकि यहाँ पर आगे लाइन आई है शी, तो शी का तात्पर्य कोई महिला है। तो नाम है एड्रीने रिच। 1929 यानी 1929 के अंदर ये पैदा हुई थी। पैदा हुई थी ये बाल्टीमोर मेरीलैंड, यूएसए ने अमेरिका के मेरीलैंड में बाल्टीमोर नाम की जगह पर। She is widely known for her involvement in contemporary women's movement as a poet and theorist. ये जो कवयित्री हैं ये बहुत ज़्यादा जानी जाती हैं या बहुत ज़्यादा फेमस थी उनकी सहभागिता को लेकर। इन्वॉल्वमेंट यानी सहभागिता यानी हिस्सा लेती थी, कॉन्टेम्प्रेरी यानी तत्कालीन यानी उस समय के, वुमेन्स मूवमेंट यानी, अ, महिलाओं के जो आंदोलन होते थे उनमें ये बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया करती थी। As a poet and theorist, एक कवि और सिद्धांतवादी के रूप में, थ्योरिस्ट ने सिद्धांतवादी के रूप में ये बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेती थी। She has published 19 volume of poetry, और इन्होंने 19 खंड, वॉल्यूम से यानी खंड या भाग क-, कविता के, वो क्या है इन्होंने पब्लिश किए, छपवाए हैं। 3 collections of essays and other writings, और 3 संकलन निबंध और अन्य रचनाओं की इन्होंने छपवाए हैं। A strong resistance to, uh, racism and militarism echoes through her work, और इनके कार्यों में एक विरोध झलकता है। रेजिस्टेंस यानी विरोध, और विरोध किनके लिए? रेसिज्म यानी जातिवाद और सैन्यवाद के प्रति इनका विरोध झलकता है इनके कार्यों में। तो the poem AUNT JENNIFER'S TIGERS addresses the constraints of married life a woman experience. तो ये जो कविता है आंट जेनिफर टाइगर्स, ये हमें संबोधित करती है उन प्रतिबंधों के बारे में। कंस्ट्रेंट्स यानी प्रतिबंध, तो उन प्रतिबंधों के बारे में हमें बताती है जो एक महिला अपने शादीशुदा ज़िंदगी में अनुभव करती है कि एक शादीशुदा जो महिला होती है उसे कितनी प्रतिबंधों का सामना करना पड़ता है, किन परेशानियों का सामना करना पड़ता है, किन कटु अनुभवों का सामना करना पड़ता है, इन सब के बारे में कवयित्री हमें इस पोएम में बताती है। तो देखते हैं इस पोएम को। पहली लाइन देखते हैं, AUNT JENNIFER'S TIGERS prance across a screen. Aunt Jennifer की जो टाइगर हैं वो उछल कूद कर रहे हैं। प्रांस यानी उछल कूद, अक्रॉस यानी आर पार, और अ स्क्रीन यानी पर्दा, जो आ, कपड़े का पर्दा है उसके ऊपर आंट जेनिफर के टाइगर उछल कूद करते हैं। अब यहाँ पर तात्पर्य है कि वो जो कपड़ा है उसके ऊपर टाइगर बने हुए हैं, ये बाघ ऊन के धागे से बनाए हुए हैं, यानी ऊन से बनाए हुए हैं। ये मात्र एक पेंटिंग है, कोई असली बाघ नहीं है। अब ये बाघ और रंग कैसा है, ब्राइट टोपाज डेनिजन्स, कि ये चमकीले, ब्राइट यानी चमकीले, टोपाज, टोपाज एक पत्थर होता है जिसे नगीने के रूप में जानते हैं। ये कुछ इस तरह का होता है जैसा पिक्चर में दिखाया गया है। तो ये डेनिजन्स हैं, डेनिजन्स यानी निवासी, रहने वाले, citizens of world of green, green यानी हरे, तो ये हरे भरे संसार के रहने वाले हैं या हरे भरे संसार में रहने वाले जीव हैं। दे डोंट फियर, इनको किसी का डर नहीं है। The man beneath the tree, और इनको उन व्यक्तियों से भी कोई डर नहीं है जो एक पेड़ के नीचे खड़े हुए हैं। ये पेड़ और आदमी भी उस पेंटिंग में ही बने हुए हैं। They pace in sleek chivalric certainty, और ये जो बाघ हैं ये चलते हैं, पेस यानी चलते हैं, स्लीक शेवरलिक सर्टेनिटी, तो यहाँ पर स्लीक का मतलब होगा आकर्षक रूप से, और शेवरलिक यानी शौर्य के साथ, अभिमान के साथ, और सर्टेनिटी यानी विश्वास के साथ। तो ये बाघ शौर्य और विश्वास के साथ आकर्षक रूप से आगे बढ़ते हैं। कहने का तात्पर्य यहाँ पर ये केवल एक सिंबल है, और सिंबल में ये है कि बाघ जो है वो फ्रीडम के प्रतीक हैं, स्वतंत्रता के प्रतीक हैं, कि जो व्यक्ति होता है वो स्वतंत्र होता है तो अपनी इच्छा अनुसार कहीं भी विचरण कर सकता है, अपनी इच्छा के अनुसार कोई काम कर सकता है। यानी कि हम शॉर्ट में कह सकते हैं कि अपने जो भी उसके मन में आएगा वैसा कर सकता है। लेकिन यहाँ पर जो आंट जेनिफर है वो बंधनों का प्रतीक है। तो बंधन के अंदर व्यक्ति कभी भी अपनी इच्छा से नहीं कर सकता। तो यहाँ पर जो आंट जेनिफर है वो भी बंधनों में बंधी हुई है, और जो अंकल हैं उनकी शादी का बोझ इनके ऊपर पड़ा हुआ है, अर्थात इनकी जो शादीशुदा ज़िंदगी है वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं चल रही है, कटुतापूर्ण है। अब इसके कई कारण हो सकते हैं, जैसे घरेलू हिंसा हो सकती है, अंकल की पिटाई हो सकती है, या किसी काम में असक्षमता हो सकती है। कारण कुछ भी हो, लेकिन आंटी जो है वो अंकल से शादीशुदा जीवन में बिल्कुल भी खुश नहीं है। अब देखते हैं इस पैराग्राफ में बनने वाले क्वेश्चंस। तो यहाँ पर हम तीन क्वेश्चन देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन है what are the tigers doing, कि जो बाघ हैं वो क्या कर रहे हैं। तो हमारा पहला आंसर होगा ये पोएम के पहली line, the tigers are prancing across a screen, कि जो टाइगर्स हैं वो क्या कर रहे हैं, उछल कूद कर रहे हैं अपनी पेंटिंग में या उस स्क्रीन के ऊपर, पर्दे के ऊपर।
क्वेश्चन नंबर टू है what is the nature of tigers कि टाइगर्स की नेचर कैसी होती है, उनका स्वभाव कैसा है? तो हमारा आंसर होगा they are not afraid of man standing under the tree कि वे उन लोगों से नहीं डरते हैं जो यहाँ पर पेड़ के नीचे खड़े हुए हैं। They look honourable and brave और वो बहुत ही स्वाभिमानी प्रतीत होते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं where has Aunt Jennifer created tigers कि आंट जेनिफर ने इन टाइगर्स को कहाँ पर बनाया है, किस जगह क्रिएट किया है? हमारा आंसर होगा Aunt Jennifer has created tigers on a screen. बस इतना सा आंसर होगा और ये पैरा हमारा पूर्णतया कंप्लीट है। सेकंड पैरा देखते हैं। दूसरे पैरे के अंदर एक दृश्य बताया गया है और इस दृश्य के अंदर क्या है कि Aunt Jennifer's fingers fluttering through her wool, कि आंट जेनिफर ऊन की बुनाई कर रही है, शायद कोई कपड़ा बुन रही है ऊन का, और उस ऊन के अंदर जो सलाइयाँ हैं यानी जो सुइयाँ हैं वो किसकी बनी हुई है, आइवरी नीडल्स, आइवरी यानी हाथी दांत की, हाथी दांत से बनी हुई सलाइयाँ हैं वो। Aunt Jennifer's fingers fluttering, fluttering यानी फड़ फड़ करना यानी चल चलना, हिलना डुलना, तो फड़फड़ कर रही है उसकी उंगलियां थ्रू हर वूल, उसके ऊन के अंदर या ऊन का गिट्ठा जो है, ऊन का कपड़ा है, उसके अंदर उसकी उंगलियां फड़फड़ा रही है। Find even the ivory needle hard to pull, और वो अपनी उंगली से हाथी दांत की जो बनी हुई नीडल है, सुई है, उसको खींचने में बहुत मुश्किल आ रही है। हार्ड यानी मुश्किल, उसका खींचना काफ़ी मुश्किल हो रहा है। लेकिन यहाँ पर कुछ कारण हो सकते हैं कि या तो वो बुढ़िया है यानी बहुत ज़्यादा उम्र हो चुकी है इसलिए उसको वो सुई खींचने में दिक्कत आ रही है, या फिर उसके हाथों में सूजन है जिसकी वजह से वो सुई खींचने में समस्यात्मक हो रही है। लेकिन यहाँ पर जो ये वूल, ऊन, ऊन प्रतीक है लाइफ का, कि उसकी जो ज़िंदगी है उसके अंदर इतनी सारी परेशानियाँ हैं कि उसको जीने में उनको बहुत समस्या आ रही है। ये पूरा पूरा एक परिदृश्य प्रतीक है कि वो ऊन में से ये सुई को निकालने में समस्या आ रही है। इसमें तो उसके लाइफ में इतने सारे दुख हैं कि उसकी ज़िंदगी ही बहुत कठिन प्रतीत हो रही है। The massive weight of uncle's wedding band sits heavily upon Aunt Jennifer's hand. अब यहाँ पर जो अंकल हैं जिनसे उसकी शादी हुई है, उनकी शादी का मैसिव वेट, बहुत भारी भरकम वजन, अंकल की साथ शादी हुई उसका, उनके साथ शादी हुई उसका बैंड यानी कि फीता, शादी का फीता सिट्स वो बंधा हुआ है, सिट यानी बैठा होने का मतलब बंधा हुआ है, हैवीली बहुत ही भारी तरीके से, अपॉन आंट जेनिफर्स हैंड, जो चाची जेनिफर है उनके हाथों में उनके शादी का फीता बंधा हुआ है। अब यहाँ पर दो शब्द यूज में आए हैं, एक तो मैसिव वेट और हैवीली, भारी भरकम। शादियाँ तो वैसे तो भारी भरकम नहीं होनी चाहिए क्योंकि शादी बर्बादी का नहीं होती, लेकिन अंकल की गलत आदतों के कारण, यहाँ पर जो आंटी का जीवन है वो नरक बना हुआ है। तो जो इनकी शादी हुई है उसको मैसिव वजन, बहुत ही भारी भरकम बताया है और यहाँ पर भी भारी मन से ही उनके हाथ के साथ ये फीता बांधना उनके जीवन में आई समस्याओं को ही शो करता है। तो इस पैरा से साफ साफ पता चल रहा है कि उनकी जो शादीशुदा ज़िंदगी है वो बहुत ज़्यादा समस्यात्मक है और ये जो जेनिफर आंटी है अंकल के साथ शादीशुदा जीवन में बिल्कुल भी सुखी नहीं है। ये केवल समस्याओं का सामना कर रही है और अपने ज़िंदगी काट रही है। देखते हैं इन लाइंस में या इन इस पेरे में कौन-कौन से क्वेश्चन आते हैं वो देख लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, where are Jennifer's fingers fluttering through, यानी कि जो आंट जेनिफर है उसकी उंगलियां कहाँ पर फड़फड़ा रही है। तो हमारा आंसर यहाँ पर पहली लाइन हो जाएगी, Aunt Jennifer's fingers fluttering through her wool, उसकी जो उंगलियां हैं उसके ऊन का जो वस्त्र वो बना रही है उसके अंदर फड़फड़ा रही है। क्वेश्चन नंबर टू है, what has happened to her hands, कि उसके हाथों को क्या हो गया है, उसके हाथ भारी क्यों है। तो उसके ऊपर साफ साफ लिखा हुआ है कि वो कठिनाई क्यों महसूस कर रही है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे आंसर और आंसर होगा हमारा the heavy weight of her husband's wedding band still lies heavy upon her hands, कि जो उसके पति की शादी का बंधन है वो अभी भी उसके हाथों के ऊपर भारी पड़ा हुआ है, इसलिए उसके हाथ थोड़े कांप रहे हैं। क्वेश्चन नंबर तीन है, how does Jennifer feel while pulling needle, कि जेनिफर जो आंटी वो कैसा महसूस कर रही है उस सुई को खींचते हुए। हमारा आंसर होगा कि Jennifer is feeling difficulty in pulling her ivory needle out of the wool, कि जेनिफर आंटी है वो वूल में से या उस ऊन में से सुई को खींचते हुए काफ़ी कठिनाई का सामना कर रही है। अब देखते हैं नेक्स्ट पैरा और लास्ट पैरा। अब लास्ट पैरा के अंदर कवयित्री कहती है कि जब आंटी मर जाएगी, व्हेन आंट इज डेड, कि जब आंट मर जाएगी तब भी her terrified hands will lie still ringed with ordeals she was mastered by, कि जब ये मर जाएगी तब भी इसकी जो भयभीत, टेरिफाइड यानी भयभीत डरी हुई जो हाथ हैं, यानी इसके जो डरे हुए हाथ हैं ज़िंदगी भर ये डरती रही अंकल के डर से, विल लाई स्टिल रिंग, वो फिर भी रिंग्ड, रिंग्ड का मतलब होता है घिरी हुई, यहाँ पर लिखते हैं घिरा हुआ, तो इसके जो हाथ हैं वो घिरे हुए रहेंगे। विद ऑडियल्स, ऑडियल्स का मतलब है वजन या भार। अब यहाँ पर भार का मतलब है कटु अनुभव जो आंटी ने ज़िंदगी भर किए थे, जो कटु अनुभव है वो शी वाज मास्टर्ड बाय, जिसके अंदर वो मास्टर्ड बाय थी। मास्टर्ड बाय का मतलब अधीन थी, यानी जिन अनुभवों के वो अधीन रही थी हमेशा ही। तो जब मर जाएगी तब भी ये जो वजन है या जो ये अनुभव है वो हमेशा उसी के साथ रहेंगे। The tigers in the panel that she made, और वो बाघ वो टाइगर्स उस पर्दे के ऊपर जिसको कि उसने बनाया था, she made यानी उसने बनाया था, will go on prancing proud and unafraid, वो हमेशा ही उछलते कूदते रहेंगे गर्व के साथ बिना डरे हुए, है ना, गर्व के साथ बिना डरे हुए हमेशा उछलते कूदते रहेंगे, स्वच्छंद विचरण करेंगे। लेकिन मरने के बाद भी इसके जो हाथ हैं वो अंकल की जो नाम है या अंकल का जो अनुभव थे कटु, उनसे मुक्त नहीं होंगे। तो यहाँ पर जो क्वेश्चंस बनते हैं वो देखते हैं। इस पैरा में से दो क्वेश्चंस बनते हैं। पहला क्वेश्चन है, Will Jennifer's hand be free from heavy band of her marriage after her death? क्या आंट जेनिफर उसकी मौत के बाद, यानी आंट जेनिफर की मौत के बाद क्या उसके हाथ उसके जो शादी का कटु अनुभव का जो फीता है उससे मुक्त हो जाएंगे? तो हमारा आंसर होगा no, Jennifer's hand will not be free from heavy band of her marriage after her death, यानी उसकी मौत के बाद भी उसके हाथ उसकी शादी के जो कटु अनुभव है उनसे मुक्त नहीं होंगे। क्वेश्चन नंबर टू है, What will the tigers do after Jennifer's death? Tigers हैं वो जेनिफर की डेथ के बाद क्या करेंगे? कुछ नहीं करेंगे, वो उछलते कूदते रहेंगे। तो हमारा आंसर होगा द टाइगर्स विल प्रांसिंग, यहाँ पर आया है ये देखो will go on prancing, तो will go on prancing proud and unafraid, बस ये हमारा आंसर हो जाएगा। इस तरह से पूरी जो कविता है कंप्लीट होती है, क्वेश्चन आंसर्स कंप्लीट होते हैं। अब देख लेते हैं इसकी राइमिंग स्कीम। तो राइमिंग स्कीम कहते हैं तुकबंदी, यानी जो लाइंस होती है उसके आखिरी के शब्द कैसे मिलते हैं। तो जैसे स्क्रीन है, स्क्रीन को हम ए दे देंगे, यहाँ पर मिला हुआ है ग्रीन, ग्रीन का मतलब बी, क्योंकि इन इन मिल गया तो ये भी ए हो जाएगा, बी नहीं करेंगे ए। अगर ये डिफरेंट होता तो बी होता। तो यहाँ हो गया रीन रीन, तो ए ए। अब यहाँ ट्री, इन नहीं आया, सिर्फ ट्री आया है, ई आया है तो इसको बी, क्योंकि इस इनसे अलग है। फिर आया ट्री, फिर सर्टेनिटी, एंटी ट्री निटी एक ही चीज़ है, तो यहाँ पर बी। यहाँ पर लास्ट में देखो वूल पुल बैंड हैंड, तो वूल को कर देंगे हम सी, सेम है सी, बैंड अलग है तो इसको डी डी। तो इस तरह से इसकी जो राइमिंग स्कीम है वो जाएगी A A B B C C, और इस तरह से आगे बढ़ती रहेगी। जय हिंद, जय भारत।